सेना ने सरहदों की रक्षा के साथ साथ स्वच्चता पकवारे के तहट आम लोगों को स्वच्चता के प्रती जागरू करने का प्यास किया है ताकि स्वच भारत स्टेस्ट भारत का सब नशाकार हो सके इससे आने बाले पीडी के लिए परेवर्ण सरंक्षित में मज़द कर सके इसी मुहीम को लेकर शिमला जिला के रामपूर के समिप पित्थी मिल्टरी स्टेशन के ट्राइपिक ब्रिगेट के बीर मराथा जवानों ने डियेबी स्कूल दतनगर के बच्चों के साथ मिलकर सफ परेवर्ण सरंक्षित में मदद कर सके इसी मुहीम को लेकर शिमला जिला के रामपूर के समिप पित्थी मिल्टरी स्टेशन के ड्राइपिक ब्रिगेट के बीर मराथा जवानों ने डियेवी स्कूल दतनगर के बच्चों के साथ मिलकर सफाई अवियान चलाया इससे पहले लोगों को जागरू करने के लिए दतनगर में एक जवानों और स्कूली बच्चों ने रैली भी निकाली थी साथ में सेना और स्कूली बच्चों ने मिलकर दतनगर आसपास फैले कच्चरे को भी साफ किया बच्चों को सेना के अधिकारियों ने सिंगल यूस प्लास्टिक से परेवन को हो रही नुकसान के बारे में भी अपकत करवाया इस मौके पर मौझूद सेना के अधिकारियों एवं स्कूल के सिख्षकों ने बच्चों को प्लास्टिक कम से कम उप्योग करने की सला दी अबियान के दोरान ये भी प्रण लिया गया कि अपने परिवार और आस्प्रोडोस को इस विश्या पर जागरूख करेंगे करनल मालिक भीर सिंग ने बताया कि सुच्छतर अबियान और सुच्छता पखवारे के तहट अबियान चलाया गया है हमारा मकसद था कि कल के वविश्य बच्चों को सिंगल यूज प्लास्टिक के वारे में चाक रूख करें ताकि इसे इस्तिमाल ना किया जा सके और परेवन खराब ना हो उन्होंने बताया कि सेना बच्चों के माद्यम से लोगों तक संदिश पहुँचाने का परयास कर रही है परेवन को बिगाडने बली चीजों का इस्तिमाल ना करें सेना सेने क्षेतर में सफाई और स्वच्चता का विशेश द्याम रखती है आप सबको ग्याद है मालूम है कि स्वच्चता पकवाड़ा जो गौर्मेंट ऑफ इडिया के अंतरगर चल रहा है उसी के अनुसार हमने आज का ये जो अभिहान चलाया है स्कूल के बच्चों के साथ मिलके में मकसद था बच्चों को अवेर करना जागरुक करना सिंगल यूस प्लास्टिक के बारे में जो रियूजबल प्लास्टिक है उसको कैसे उससे बचना है कैसे उसको अवाइड करना है ताकि हमारा परयावरन बच सके तो ये हमारा में मक्सद था आज के इस पूरे प्रोग्राम और पूरे अभियान का जुमी के वासी हैं, ये बहुत ही पुवित्र धर्ती है और हमारा फर्ज है, हमारा दाइतु है कि हम इसको बचाके रखें इसको पतित ना करें, इसको दूशित ना करें और single-use plastic से बचें धन्यवाल